बदायूं में दो मासूम बच्चों के double murder मामले में इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। दो आरोपी, Sajid जिसे पहले encounter में मारा गया है, लेकिन उसका दूसरा भाई जावेद जो फरार चल रहा था, अभी अभी ये खबर आ रही है कि जावेद की गिरफ्तारी हो चुकी है। बरेली से जावेद को गिरफ्तार किया गया है, लेकिन जो बड़ा भाई, जो मुख्य आरोपी था, जिसने दो मासूमों की निर्मम हत्या की थी, बेरहमी से हत्या की थी, अब ये खुलासा हुआ है कि जावेद की भी गिरफ्तारी हो चुकी है। अब से थोड़ी देर पहले ही आपको बता दें, जावेद की बरेली से ये गिरफ्तारी हुई है और बहुत बड़ी कामयाबी से कह सकते हैं, क्योंकि अभी तक जो दो मासूम बच्चे जिनकी निर्मम हत्या की गई, नृशंस हत्या की गई, ये सामने नहीं आ पा रहा है, ये वजह सामने नहीं आ पा रही है कि आखिर Sajid और जावेद ने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया है। आपको बता दें कि बीते मंगलवार की एक घटना है, दोनों भाई Ayush और Ahaan, जिन दो बच्चों की हत्या की गई, उनके घर जाते हैं, क्योंकि यही कहा जा रहा था कि दोनों ही परिवारों में पारिवारिक रिश्ते थे और यही वजह है कि जब जावेद और Sajid उनके घर जाते हैं तो आ, उनकी जो माता है, Ayush और Ahaan की जो माता है, उन्हें चाय पीने के लिए बैठाती हैं, क्योंकि विनोद की तरफ से जो ठेकेदार इस परिवार के जो Ayush और Ahaan के जो पिता हैं विनोद, वो ठेकेदारी का काम करते थे, वो घर पर मौजूद नहीं थे, लेकिन पारिवारिक रिश्ते थे, रोजाना उनका आना जाना था उसके घर में। लेकिन ये इतनी बड़ी घटना क्यों हुई, इतनी बड़ी वारदात क्यों हुई, अब तक इसकी वजह साफ नहीं हो पाई है। लेकिन सबसे बड़ी खबर यही है कि Sajid की encounter में मौत हो गई, जो फरार चल रहा था जावेद, उसकी गिरफ्तारी अब बनारस से कर ली गई है। लेकिन इस बीच एक बहुत बड़ा खुलासा भी हुआ है और वो खुलासा है पोस्टमार्टम रिपोर्ट से जुड़ा हुआ। दोनों ही double murder में पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी सामने आ चुकी है और कई चौंकाने वाले खुलासे जो हैं पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सामने आए हैं। सबसे पहला खुलासा तो यही है कि Sajid ने दोनों मासूम बच्चों पर तेईस वार किए थे, एक, दो या तीन बार नहीं, तेईस बार किए गए थे। तो आप ये समझ सकते हैं कि इस हत्या के पीछे कोई सोची समझी साजिश हो सकती है। आ, कोई तैश में आकर इस पूरे घटना को अंजाम नहीं दिया गया, वारदात को अंजाम नहीं दिया गया। एक नहीं, दो नहीं, तेईस वार किए गए। और जानकारी यही निकल कर आ रही है कि Ayush पर चौदह वार किए गए हैं और Ahaan उस पर आठ से नौ वार किए गए। तो आप देखिए कि जब तक दोनों मासूमों की जान नहीं चली गई तब तक ये दोनों आरोपी यानी कि Sajid और जावेद उन पर वार करते रहे। अब ये भी जानकारी निकल कर आ रही है कि सीने में, हाथों में, पैरों में, पीठ में इस तरीके से चाकू से, धारदार हथियार से वार किए गए कि जब तक उन दो मासूमों की जान नहीं चली गई तब तक जावेद और Sajid दोनों उन पर हमले करते रहे। अब इन दोनों ने इस तरीके से उन्हीं के घर में जाकर उन पर इस तरीके से वार क्यों किया, हमला क्यों किया, इस पूरी वारदात, इस पूरी घटना को अंजाम क्यों दिया गया, अब तक ये साफ नहीं हो पाया है।
हालाँकि देखिए, उसके बाद से लगातार जो है बदायूं में तनाव का माहौल देखा जा रहा है। परिवार कुछ नहीं चाहता है, वो सरकार से कुछ नहीं मांग कर रहा है, लेकिन परिवार की तरफ से सिर्फ साफ तौर पर यह कहा जा रहा है कि उन्हें एक ठोस वजह चाहिए कि आखिर Sajid ने या जावेद ने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया, क्योंकि जानकारी यही मिल पा रही है कि कई सालों से दोनों ही परिवारों का एक दूसरे के घर में आना जाना था। जिस घर में आ, Ayush की प-, आ, माता रहती हैं उसी घर में वो पार्लर का काम करती हैं, Ayush के पिता वो ठेकेदारी का काम करते हैं और जावेद और Sajid, आ, जो है वो हेयर ड्रेसर का काम करते हैं और पास ही में उनके घर के पास ही उसकी दुकान थी। अब बीते मंगलवार को होता क्या है, बीते मंगलवार को Sajid जो है, आ, Ayush के घर आता है और उसके बाद वो कुछ पैसों की डिमांड भी करता है। उसकी तरफ से साफ तौर पर कहा जाता है कि मेरी पत्नी प्रेग्नेंट है, वो, आ, Ayush की माता से पैसे की गुजारिश करता है। Ayush की माता आ, अपने पति को फ़ोन करती हैं और उन्हें बताती हैं कि Sajid आया है, Sajid कुछ, आ, पैसों की मांग कर रहा है। हालाँकि पहले तो ठेकेदार ने देने से मना कर दिया, लेकिन, आ, माँ की तरफ से ये कहा गया कि हमारे पारिवारिक रिश्ते हैं, बच्चा अच्छा है, यानी कि Sajid अच्छा है, वो कल पैसे लौटा देगा। और यही वजह है कि उसने ये कहा कि मैं थोड़ी देर में पैसे लेकर आती हूँ, आप सिर्फ चाय पी लीजिए। चाय के बहाने Sajid की तरफ से कहा गया कि उसकी तो थोड़ी तबीयत खराब हो रही है, वो चाहता था कि वो दूसरी मंजिल में बाहर चला जाए। ऐसे में, आ, Ayush की जो माता है वो चाय बनाने चली जाती है, लेकिन Sajid जो है जावेद को अंदर बुलाता है घर के अंदर और उसके बाद दोनों ही मासूमों की निर्मम नृशंस हत्या कर देता है। लेकिन अब जानकारी मिलकर, आ, निकल कर यही आ रही है कि Sajid की गिरफ्तारी, आ, जावेद की गिरफ्तारी हो चुकी है, Sajid को encounter में मारा गया है। इससे पहले ये भी खबर थी क्योंकि जावेद लगातार फरार चल रहा था, उस पर पच्चीस हजार का इनाम भी उत्तर प्रदेश पुलिस की तरफ से रखा गया था। लेकिन अब जानकारी मिल पा रही है कि बनारस से जावेद की गिरफ्तारी हो चुकी है। अब इस पूरे मामले में कौन सी साजिश है, क्या वजह निकल कर आई है, इस पर से पर्दा उठना बाकी है, क्योंकि अभी तक कोई भी क्लैरिटी या कोई भी वजह जो है इस पूरे मामले में साफ नहीं हो पाई है।